Good morning students, my name is Kanchan Mathur, RBL Public School, standard third, subject Hindi first, book name is Upvan and open your books and chapter thirteen इस तरह बना जूता। अब मैं बुक रीडिंग करने जा रही हूँ तो आप लोग अपनी बुक में देखेंगे। बहुत पुरानी बात है, एक राजा था, उसका राज्य काफ़ी बड़ा था। एक दिन उसके मन में अपने राज्य में घूमने का विचार आया। उसने अपने मंत्री को साथ लिया और घूमने के लिए निकल पड़ा। रास्ता कंकड़ पत्थरों से भरा ऊबड़ खाबड़ था। राजा के पैरों में कंकड़ चुभे तो उसकी हालत ख़राब हो गई। उसे ऐसे रास्ते पर चलने की आदत नहीं थी। थोड़ी दूर चलने पर ही उसके पैरों में दर्द होने लगा। उसने आगे जाने का विचार छोड़ दिया और अपने महल में लौट आया। राजा लौट तो आया, लेकिन वह सोच में पड़ गया। उसने सोचा कि रास्ते के कंकड़ पत्थरों से बचाव का कोई उपाय करना होगा। काफ़ी सोचने के बाद उसने अपने मंत्री को बुलाया और आदेश दिया, हमारे राज्य की सभी सड़कें चमड़े से ढक दी जाएं, जिससे हमारे पैरों में कंकड़ पत्थर ना चुभें। राजा का यह आदेश सुनकर मंत्री सकते में आ गया, लेकिन राजा को मना करने की हिम्मत उसमें नहीं थी। किसमें नहीं थी? मंत्री में। राजा के आदेश को पूरा करने के लिए बहुत सारे रुपयों की ज़रूरत थी। इतना धन राज्य के पास नहीं था। मंत्री सीधे सीधे राजा को मना भी नहीं कर सकता था। मंत्री था बहुत बुद्धिमान। उसने कुछ सोचकर एक उपाय निकाला। वह डरते डरते राजा के पास गया और बोला, महाराज, मैं आपको एक सुझाव देना चाहता हूँ। राजा ने कहा, बोलो। मंत्री बोला, महाराज, मेरे पास एक तरकीब है जिससे आपका काम भी हो जाएगा और रुपयों की बर्बादी भी बच जाएगी। आप तो समझते हैं कि इस काम में बहुत सारे रुपए लगेंगे, इतने रुपए राज्य के पास नहीं हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में आपको जो आगे का ये पेज है इसकी वीडियो आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। Okay, bye.